जी मैं हूं आलोक कुमार चौबे और आप देख रहे हैं Zee News7। इस समय हम मऊ की सरजमी पे हैं और यह सरजमी भारत देश के उत्तर प्रदेश में पड़ती है। इस समय हमारे साथ जो है चौहान समाज के लीडर जो है मौजूद हैं। हम इनका परिचय खुद इनसे जानेंगे और जानेंगे कि मऊ जनपद में जो इस समय घोसी लोकसभा का चुनाव है, क्या सरगर्मी चल रही है, कौन से प्रत्याशी जो हैं एक नंबर पे हैं और किन किन पार्टियों का सपोर्ट किनको है। जैसा कि आप लोग भी जानते हैं कि इस समय जो चुनावी सरगर्मी है इसमें बहुत से निर्दल प्रत्याशी भी आते हैं। तो क्या नाम पड़ेगा, अपना परिचय बताएं।
बहुत बहुत धन्यवाद आपको। मेरा नाम जगजीत सिंह टाइगर, मैं चौहान परिवार से रहने वाला हूँ। मेरा रतनपुरा ब्लॉक में गांव पड़ता है सर।
इस समय आपका चौहान समाज किस पार्टी को सपोर्ट कर रहा है?
देखिए, मऊ जिला घोसी लोकसभा के अंतर्गत पड़ता है और यहाँ का चौहान किसी का बधुआ मजदूर नहीं है, इसके पाँव में बेड़ियाँ नहीं बंधी हुई है। मेरा चौहान समाज जिस भी दल और पार्टी से टिकट लेकर के आता है, चौहान समाज उसको झूम करके वोट दे करके सदन और संसद में भेजने का काम करता है।
आपने एक बड़ी बात कह दी कि किसी से के बधुआ नहीं है और आपके समाज के पैरों में किसी ने बेड़ी नहीं डाली है, तो क्या आप किसी का सपोर्ट करते हैं तो ये समझ के करते हैं कि क्या वो समाज मेरे पैरों में बेड़ी डालता है? मेरा प्रश्न सीधा था कि किसको सपोर्ट कर रहे हैं आप?
हम चौहान समाज को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं चौहान के बेटे को सपोर्ट करना कर रहा हूं और मेरा यहाँ का जितना चौहान समाज वोटर है, चौहान को यहाँ संसद में भेजने का काम करेगा।
इस समय यहाँ आपके समाज से कौन प्रत्याशी चुनाव लड़ रहे हैं?
हमारे समाज से बालकृष्ण चौहान जी बहुजन समाज पार्टी से चुनाव लड़ रहे हैं और बहुजन समाज पार्टी ने उत्तर प्रदेश में चार टिकट देकर के चौहानों का मान सम्मान बढ़ाया है। इसलिए पूर्वांचल ही नहीं, पूरे प्रदेश नहीं, पूरे भारत के चौहान समाज से मैं आग्रह निवेदन विनती करना चाहता हूं कि जहां भी बहुजन समाज पार्टी अपने प्रत्याशी खड़ा किए हैं, चौहान समाज उस पार्टी और उस दल को, उसके प्रत्याशी को वोट दे करके सम्मान देने का काम करे।
इससे पहले भी बालकृष्ण चौहान जी यहाँ के सांसद रह चुके हैं। ऐसा ऐसा क्या है उनके पास या क्या खूबी है या क्या उन्होंने विकास किया मऊ जनपद या, या अपने लोकसभा का, जिसको आप यहाँ की जनता उनको ही वोटिंग करे?
देखिए, बालकृष्ण चौहान जी से पहले पूंजीपति सामंतवादी यहाँ सांसद हमेशा रहा करते थे। यहाँ सबसे पहले अगर कोई शिक्षा की गंगा बहाया है तो बालकृष्ण चौहान जी ने बहाया है। इसलिए कि यहाँ साइंस के कॉलेज नहीं थे, बीएड नहीं थे, बीटीसी नहीं थे। यहाँ के गरीब छात्र छात्राओं को जो भी साइंस से पढ़ने की जिसकी भी इच्छा करती थी, उनको आजमगढ़, बनारस, बलिया जाना पड़ता था और गरीब बच्चे पढ़ नहीं पाते थे। बालकृष्ण चौहान जब सांसद हुए तो सबसे पहले मऊ की धरती को शिक्षा के मुख्य धारा से जोड़ करके यहाँ साइंस विज्ञान लाने का काम किया, यहाँ बीएड लाने का काम किया, यहाँ बीटीसी लाने का काम किया, जिसके तहत यहाँ के गरीब बच्चे दूर न जा कर के अपने नज़दीक भी विज्ञान की पढ़ाई पढ़ करके आज हज़ारों लोग नौकरी में हैं। पहली बात। दूसरी बात, जब वो सदन में थे तो यहाँ के बैकवर्डों को बुनकरों की आवाज़ उठाया था और सदन में उनका लाभ भी बुनकरों को दिलवाया था। तीसरी बात, गैस एजेंसी में बैकवर्ड और दलित समाज को आरक्षण नहीं मिलता था, उन्होंने आवाज़ दे करके गैस सिलेंडर के एजेंसियों में बैकवर्ड और दलितों को आरक्षण दिलवा करके एजेंसी दिलवाने का काम किया था, वो बालकृष्ण चौहान जी हैं।
मैं आपसे जानना चाहूँगा कि इस समय बालकृष्ण चौहान जिस जाति से बिलोंग करते हैं, कितने वोटर हैं इस समय पूरे लोकसभा में?
जिस समाज से बालकृष्ण चौहान जी बिलोंग करते हैं, दो लाख अस्सी हज़ार से प्लस वोटर यहाँ चौहान समाज के हैं, पांचों विधानसभा मिला करके।
बसपा वोटरों की अगर बात की जाए और आपके जातिगत वोटों की बात की जाए तो किस प्रकार से विधानवार जो है, विधानसभावार जो है ये बालकृष्ण चौहान जी चुनाव जीत रहे हैं?
देखिए, बालकृष्ण चौहान जी अगर विधानसभा वार पूछेंगे तो यहाँ घोसी लोकसभा में मऊ ज़िले के चार विधानसभा, मऊ, मोहम्मदाबाद, घोसी और मधुबन, और बलिया जिला का एक विधानसभा, पाँच विधानसभा पड़ते हैं। पाँच विधानसभा में तीन से चार विधानसभा में बालकृष्ण चौहान का कोई टक्कर नहीं है, बालकृष्ण चौहान चुनाव जीत चुके हैं। इसलिए कि मोहम्मदाबाद विधानसभा में शुद्ध रूप से एक लाख तीस हज़ार दलित मतदाता हैं, जिसमें एक लाख सात हज़ार शुद्ध रूप से चमार हैं, जिनका अगर सत्तर परसेंट पोलिंग वोट होता है तो सत्तर एक लाख सात हज़ार में सत्तर हज़ार लगभग वोट पोल होगा शुद्ध चमारों का। इसके अलावा शुद्ध रूप से सत्तर गांव चौहानों के हैं। सत्तर गांव चौहानों का मतलब कि लगभग तीस हज़ार पोलराइज वोट चौहानों का होगा। तीस में हम पच्चीस हज़ार अगर वोट दे देते हैं तो सत्तर और पच्चीस लगभग पंचानवे हज़ार वोट शुद्ध रूप से चौहान और चमार का मिला करके मोहम्मदाबाद विधानसभा में हुआ। वहाँ दो लाख दस हज़ार बीस हज़ार वोट पोलिंग होगा। दूसरे समाज का वोट मिला करके वहाँ ठाकुर वोट करने जा रहा है बसपा को, वहाँ मौर्य करने जा रहा है बसपा को, वहाँ के लोकल रहने वाले हैं माननीय एमपी साहब बालकृष्ण चौहान जी, वहाँ मुसलमान भी करने जा रहा है बालकृष्ण चौहान जी को। तो ये सारे वोट मिला लेंगे तो ये एक लाख प्लस में जा रहे हैं, यानी आधे में ये अकेले रहेंगे मोहम्मदाबाद में, आधे में दोनों लोग रहेंगे और ये अच्छी तरीके से जो भी बड़ी पार्टियों के लीडर हैं ये लोग जानते हैं। रसना विधानसभा उठा लीजिए, पचास हज़ार दलित मतदाता एकदम शुद्ध पोलराइज वोट है, प्लस पच्चीस हज़ार वोट कहीं नहीं जाने वाला है चौहान समाज का। पचहत्तर हज़ार ये दो समाज का सिर्फ वोट है, तीसरा समाज मिला लेंगे तो वो वहाँ से अस्सी से नब्बे हज़ार वोट पा करके एक नंबर पे हैं, वहाँ इनका कोई टक्कर देने वाला नहीं है। तीसरा विधानसभा मोहम्मदाबाद और मधुबन, मधुबन में भी साठ हज़ार वहाँ दलित दलित समाज का पोलराइज वोट प्लस तीस हज़ार चौहान का, लगभग अस्सी से नब्बे हज़ार वोट बालकृष्ण चौहान भी वहाँ भी पाने जा रहे हैं, वहाँ भी उनका कोई किसी से टक्कर नहीं है। अब रह गई बात, मैं जहाँ बैठे हैं यहाँ सदर विधानसभा है, यहाँ मुसलमानों का गढ़ है। अगर मुसलमान अगर अगर एक तरफ किसी तरफ वोट करेंगे, जिस तरफ करेंगे वह समझ लीजिए कि थोड़ा भारी रहेगा। आप घोसी विधानसभा में जाएंगे तो वहाँ घोसी विधानसभा में राजभर भी हैं, घोसी विधानसभा में चौहान भी हैं, घोसी विधानसभा में मुसलमान भी हैं, घोसी विधानसभा में चमार भी हैं। इन सभी समीकरणों को मिला लेंगे तो जब ही बीजेपी से आप मोह भंग करके चौहान समाज हटेगा तो बसपा तुरंत भारी पड़ जाएगी, वहाँ बसपा और सपा की लड़ाई हो जाएगी। वहाँ अगर सबसे पूरे घोसी लोकसभा में अगर कहीं अगर सबसे अधिक भूमि आ रहे हैं तो घोसी विधानसभा में है, तो वहाँ सीधे टक्कर होगा सपा और बीजेपी में होगा। तो वहाँ भी अगर चौहा दलित वोट और चौहानों का वोट देखेंगे तो वहाँ भी बालकृष्ण चौहान किसी से कम नहीं रहेंगे। यानी चार विधानसभा में बालकृष्ण चौहान शुद्ध रूप से अगर चौहान और चमार का वोट देखें, मात्र दो जाति का भी समीकरण देख लें तो कहीं बालकृष्ण चौहान जी कमज़ोर नहीं है। थोड़ा सा ये समझ में नहीं आएगा कि इधर मुसलमान किस तरफ जाएगा। ये सदर विधानसभा अगर मान लीजिए कि दूसरे तरफ मुसलमान जाता है तो थोड़ा सा कमज़ोर दिखाई देंगे।
तो कहीं ना कहीं आप जो है इस लोकसभा में चुनाव जीत रहे हैं, आपका कहना
सर देखिए, आप हम किसी प्रत्याशी का नहीं, लेकिन समाजवादी पार्टी जिस वोट के सहारे यहाँ समाजवादी पार्टी अपने प्रत्याशी को उतारा है, अगर उस वोट का पूरा गिनती कर लिया जाए तो यहाँ चमार समाज, दलित समाज का वोट अकेले उतना है। यानी ढाई लाख अगर वो वोट जिस वोट के सहारे उतारा है, ढाई लाख वोट हरिजन का शुद्ध रूप से है, तो बालकृष्ण चौहान जी ढाई लाख से एक समाज के वोट के सहारे जुटे हुए हैं। यानी वो चार लाख प्लस में बालकृष्ण चौहान इस समय वर्तमान की स्थिति में बिना प्रचार किए हुए हैं।
जिस प्रकार आप बार बार जो है अनुसूचित जाति की बात कर रहे हैं या फिर चौहान समाज की बात कर रहे हैं, कुछ ऐसे निर्दल प्रत्याशी हैं जो कह रहे हैं कि चुनाव हम जीत रहे हैं, क्या उनके आने से आपका चुनावी समीकरण नहीं बिगड़ रहा?
नहीं सर, देखिए जिस जिन लोगों की आप बात कर रहे हैं, कुछ लोग यहाँ आते हैं, चुनावी समीकरण को नहीं देख करके क्षणिक लाभ के लिए आते हैं तो वो क्षणिक लाभ पा जाते हैं और वैसे ही चुनाव के बाद चले जाते हैं। उनका कोई गिनती नहीं। यहाँ का मतदाता जागरूक है, यहाँ का मतदाता चुनाव हारने और जीतने के लिए वोट देगा, ना कि अपना वोट बर्बाद करेगा कि चलो हम किसी को दे करके अपना वोट हम बर्बाद कर देंगे।
तो ये रहे चौहान समाज के जो है टाइगर जी, इन्होंने अपनी बात रखी। कमेंट में अपनी बात रखें और बताएं क्या स्थिति रहेगी मऊ सत्तरवीं घोसी लोकसभा की।